आप सभी लोगों का ट्विटर, जो भी ट्वीट किया है आप लोगों ने, और आप कह सकते हैं कि आपकी मेहनत रंग तो लाई है। इसी तरह आपने देखा था इससे पहले भी जो आप लोगों ने ट्रेंड चलाया था ट्विटर पर आपने, उसमें भी आपने देखा था उसका भी एक तरह से मेहनत वो भी रंग लाई थी। और रेलवे का भी एग्जाम आपने देखा था, डेट दे दी गई थी, एसएससी के कुछ रिजल्ट भी दे दिए गए थे। और इसका भी आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश जो आपका सब इंस्पेक्टर होता है, एसआई होता है, उसका एक तरह से इन्होंने notification दे दिया है। आप समझ रहे हैं? लेकिन आप खुद सोच के देखिए कि इस तरह से अगर धक्का दे दे के गाड़ी चलेगी तो कहाँ तक चलेगी। आप समझ सकते हैं कि यह स्थिति क्या रहेगी। और केवल notification दे देना क्या सब कुछ है? एक इतना कह सकते हैं आप लोग कि एक आशा लग जाती है notification आने के बाद। देखते हैं आगे कहाँ तक पहुँचता है। तो याद रखिए इसका notification आ चुका है और आप सभी लोग फॉर्म जिन्हें भी डालना होगा डाल दीजिए आप लोग। और इसकी डेट आपकी रहेगी अप्रैल से भरा जाएगा। और याद रखिए लास्ट डेट रहेगी इसकी अप्लाई करने की, फॉर्म भरने की 30 अप्रैल 2021, यानी कि 30/4/2021। और याद रखिए लास्ट डेट फीस जमा करने की भी आप जानते हैं कि एक ही एक ही दिन में जब आप लोग फॉर्म भरते हैं तो उसी दिन फीस भी जमा कर दी जाती है, ठीक है। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। और याद रखिए जनरल के लिए आपका ओबीसी के लिए 400 रुपया फीस रखी गई है और इसके लिए एससी एसटी के लिए भी 400 ही रखी गई है। आल कैटेगरी फैमिली के फीमेल के लिए भी 400 रखी गई है। तो आप समझिए कि किसी को फीस में कोई आरक्षण नहीं मिला है, ये भी आप लोगों को ध्यान रख लेना चाहिए, ठीक है। और इसके लिए आप लोग फॉर्म भरेंगे तो वो आपकी फीस भी दे देगा। और या, याद रखिए इसके लिए आप लोगों को न्यूनतम एज होनी चाहिए 21 साल। अगर आप लोग 21 साल के हो चुके हैं तो आप लोग फॉर्म भर डाल सकते हैं। और मैक्सिमम यानी कि अधिकतम उम्र होनी चाहिए 28 साल। लेकिन आप लोगों को ये भी ध्यान रखना होगा कि इसमें छूट भी मिलती रहती है समय समय पर। कई जैसे ओबीसी हो गया, एस टी एस सी हो गया, इन लोगों को छूट भी मिलती रहती है। और आप लोगों ने देखा भी होगा कि जब आपसे फॉर्म भरवाया जाता है तब आपसे पूछा भी जाता है क्या आप छूट चाहते हैं, ठीक है। तो आप लोग ध्यान दे सकते हैं। और इसमें आप लोग जानते होंगे कि अगर आपको, और याद रखिए एज कब से गिनी जाएगी आपकी, ये आपको मालूम होगा कि अगस्त से गिनी जाती है, जोड़ी जाती है, ठीक है। और इसके लिए आपको बैचलर डिग्री चाहिए एक, जैसे आप लोग देखते हैं बीए हो, बीएससी हो, इस तरह की डिग्री होनी चाहिए और भारत की किसी भी यूनिवर्सिटी से होगी चलेगी। और एक बात और आपको याद रखनी चाहिए कि उत्तर प्रदेश वाले भी डाल सकते हैं, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि किसी एक ही जगह की डालें। इसमें आपके लिए मायने ये रखता है कि आखिर जगहें कितनी आई हुई है, ये सबसे ज़रूरी भी सूचना है। तो कुल मिला के इसमें कुल है आपके, ये आपके 9534 सीटें हैं। कितनी टोटल आपकी सीटों की बात करें तो पंचानवे सौ चौंतीस, जिसे आप लोग इस तरह से भी कह सकते हैं कि 9534 सीटें हैं। ठीक है, तो इन्हें आप लोग याद रखिए। उसके बाद आगे क्या कहा जा रहा है इसमें, तो ये अनारक्षित यानी कि आप सभी को मालूम होगा कि जो सामान्य जाति के होते हैं जिसमें कोई भी डाल सकता है, तीन हज़ार छः सौ इकसठ, छः सौ तेरह, तीन हज़ार छः सौ तेरह पद हैं। और ई डब्ल्यू एस यानी कि दस परसेंट जो सामान्य वर्ग के लोगों को आरक्षण दिया गया था उनके लिए आपकी नौ सौ दो, पिछड़ा वर्ग सत्ताईस परसेंट आरक्षित आरक्षण के हिसाब से इसमें चौबीस सौ सैंतीस, अनुसूचित जाति इसमें अठारह सौ पैंतीस। आप सभी लोग जानते हैं कि अनुसूचित जाति उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो एक सौ अस्सी है। इस तरह से टोटल इसमें आपके नौ हज़ार सत्ताईस हो गए, ठीक है। ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। इसमें फिर आप देखते हैं कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित हो गए, इनके लिए भी एक सौ अस्सी पद रखे गए हैं। भूतपूर्व सैनिक हो गए, उनके लिए चार सौ इक्यावन पद रखे गए हैं। या महिलाओं के लिए देखें तो आप लोग अठारह सौ पाँच पद रखे गए हैं, ये भी आप लोग ध्यान दे सकते हैं, ठीक है। और प्लाटून कमांडर पीएसी जो होता है, इसमें भी आप देखेंगे टोटल चार सौ चौरासी पद रखे गए हैं। इसमें आपके अनारक्षित के लिए एक सौ चौरानवे और जो आपके सामान्य वर्ग के वो भी जो जिन्हें दस परसेंट आरक्षण की व्यवस्था की गई है उनके लिए अड़तालीस, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ इकतीस, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ एक और अनुसूचित जनजाति के लिए दस पद रखे गए हैं। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिए, जब आप लोग फॉर्म भरेंगे तब आप लोगों को इस तरह की जानकारी मालूम होनी चाहिए, ठीक है। और सीधी भर्ती भी द्वारा भरे जाने वाले उक्त पदों की बात करें तो इसमें आप दस रहेंगे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों के लिए और भूतपूर्व सैनिकों के लिए आपके चौबीस पद रहेंगे। ये आपके काम के नहीं है, अगर आप इस क्षेत्र से आते हैं तब आप लोगों के लिए जरूरी होगी। अगर बात करें अग्निशमन द्वितीय अधिकारी की तो इसमें अनारक्षित के लिए दस हैं, ई डब्ल्यू एस के लिए दो हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए छः हैं, अनुसूचित जाति के लिए पाँच हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए जीरो है, यानी कि कोई भी नहीं है पद। टोटल इस तरह से तेईस पद हैं आपके अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के, ठीक है। ये भी आप लोगों को थोड़ी जानकारी मुझे लगता है कि होनी चाहिए। और इसी तरह आप देखते हैं सीधी भर्ती द्वारा भरे जाने वाले उक्त पद, ये भी देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए आप लोग इसका नोटिफिकेशन आप लोग मेन साइट पर से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मैं ऐसा करूंगा कि इसका टेलीग्राम पर आपको नोटिफिकेशन दे दूंगा, वहां से आप लोग डाउनलोड करके आराम से बैठ के बिंदास पढ़ते रहिए एक एक शब्द, ठीक है। तो इसकी आवेदन प्रारंभ होने की तिथि आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, 1 अप्रैल 2021 से हो गया। और आवेदन शुल्क जमा करने, आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि की बात करें तो तीस चार चार दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आप कहिए कि 30 अप्रैल तक इसकी लास्ट डेट रहेगी। और याद रखिए रात्रि 12 बजे तक रहेगी। तो मैं तो आप लोगों को यही सुझाव दूंगा कि आप लोग बहुत जल्दी से जल्दी फॉर्म लोग भर दिया करिएगा, लास्ट टाइम के लिए आप लोग मत बैठा करिएगा। आप देखते हैं कभी-कभी साइट एक तरह से बिजी भी हो जाती है तो आप न-, रह जाते हैं, तो बहुत जल्दी आप लोग जब शुरू में तै-, भरने लगते हैं उसी समय भर दिया करिएगा, ठीक है। और आप सभी को बता चुका हूं कि 400 रुपये आप लोगों को देना होगा और आपका जो भी फॉर्म भरने वाला होगा वो भी लेगा कुछ, ठीक है। इसके लिए आप लोगों के लिए राष्ट्रीयता की बात हो गई, मुझे लगता है कि इस पर बात भी करना कोई गल मतलब भी नहीं है। आप लोग पढ़ते रहिए, आप लोगों के पास सब कुछ होगा इसमें, ठीक है। आप लोगों को एक तरह से आप कहिए कि एक आपका स्नातक डिग्री होनी चाहिए, ये किसी भी आपकी यूनिवर्सिटी से हो, बस सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो, ठीक है, याद रखना चाहिए। बस सरकार से उस यूनिवर्सिटी या कॉलेज को मान्यता मिली होनी चाहिए, ठीक है, याद रखिए। और याद रखिए आपकी जो ये आपकी अलग-अलग जो भी पद हैं उनके लिए अलग-अलग हो सकती है आपकी, ठीक है। चरित्र की बात आती है, आपका चरित्र भी स-, साफ होना चाहिए, मतलब समझ रहे हैं, कोई एफ आई आर में एफ आई आर नहीं होनी चाहिए, तो ये भी जरूरी है आजकल, आप समझ रहे हैं। देखिए ये ऑनलाइन लिखित परीक्षा होगी, इसमें आप लोगों को जरूर याद रखिए, ध्यान रखना चाहिए आपको। सामान्य हिंदी होगी आपकी 100 अंक की, संवि-, मूल विधि संविधान सामान्य ज्ञान ये 100 नंबर का होगा, और सांख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता जिसे आप लोग रीजनिंग भी कह देते हैं सामान्य तौर पर, या फिर आप लोग ये 100 नंबर का, मा-, मानसिक अभिरुचि परीक्षा, बुद्धिलब्धि परीक्षा और तार्किक परीक्षा, ये भी आपकी 100 नंबर की रहेगी। इस तरह से आप देख सकते हैं कि टोटल 400 नंबर का ये पेपर होगा, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए मुझे लगता है। और याद रखिए कितना कम समय मिल रहा है आप लोगों को, 2 घंटे, समझ सकते हैं क्या रहेगा इसमें। पैंतीस लिखित परीक्षा ऑनलाइन जो होगी इसमें प्रत्येक विषय में 35% अंक और कुल 50% अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी भर्ती के लिए पात्र नहीं होंगे। तो तैयारी आपको धांसू करनी होगी।
आप लोग देख लीजिए, प्लेलिस्ट सूची में देख लीजिए, आपको जीएस से मुझे लगता है कि कोई कुछ भी नहीं छूटेगा, काफ़ी कवर करवा दिया गया है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को बाकी आप लोग देखते रहिए। इसमें आप देखते हैं कि इसमें आप लोग इस क्षेत्र में जा रहे हैं तो इसके लिए आपके शरीर की कुछ मानक भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपकी ऊंचाई ना हो आप सेना में चले जाएं या कहीं के दरोगा बन जाएं, तो आप सभी को इसमें भी होना चाहिए। तो सामान्य अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ एक सौ साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो आप लोग चेक करवा लिया करिएगा, ठीक है। आपके शहर में होता भी आप लोग देखते भी रहते होंगे। अगर सीना की बात करें तो पिछड़ी जातियों और सामान्य अनुसूचित जातियों के से संबंधित अभ्यर्थी जो भी हैं, इनके लिए न्यूनतम सीने का माप उन्नासी सेंटीमीटर और बिना फुलाए होने चाहिए और कम से कम चौरासी सेंटीमीटर फुलाने पर होना चाहिए। और अनुसूचित जनजाति की बात करें तो सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने पर इनमें बयासी सेंटीमीटर तक पहुंच जाना चाहिए, ठीक है। और याद रखिए ये बात भी, न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। तो काफ़ी आप लोगों को प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी इसमें, ठीक है। और महिलाओं के लिए देखो, आप सभी लोग जानते हैं कि कम इन्हें रखी जाती है ऊंचाई, तो जो सामान्य और अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जाति की महिलाएं हैं, इनके लिए ऊंचाई एक, एक सौ बावन सेंटीमीटर रखी गई है। और जो एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति की महिलाएं हैं, इनके लिए ऊंचाई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर रखी गई है। और महिलाओं के लिए न्यूनतम चालीस किलोग्राम का होना चाहिए, उनका वजन चालीस ग्राम चालीस किलोग्राम का होना चाहिए। अगर आपका कम है तो खाते पी, पीते रहा करिएगा, ठीक है। और जो आप जानते हैं कि दौड़ भी होती है इसमें, तो पुरुष अभ्यर्थी के लिए चार दशमलव आठ किलोमीटर की दौड़ अट्ठाईस मिनट में और महिला अभ्यर्थियों के लिए ये आपकी दो दशमलव चार किलोमीटर की दौड़ सोलह मिनट में पूरी करनी आवश्यक है, ठीक है। तो ये भी आप लोग दौड़ते भी रहा करिएगा, खाते पीते भी रहा करिएगा, ये आपकी ज़रूरी रहती है, ठीक है। तो ये भी आपका चिकित्सा भी होगी, आप समझ रहे हैं, ये सभी आप लोग जानते हैं। देखिए आरक्षण व आयु सीमा में छूट, इसकी भी बात आती है। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अनुसूचित जाति के लिए पाँच साल की अधिकतम छूट होगी। अनुसूचित जाति के लिए आप देखें तो ये आपका पाँच साल की इन्हें भी छूट मिल सकती है। मान लीजिए जैसे कि आप तीस के हो गए तो आप चाहेंगे कि हम भी फॉर्म भर पाएँ, तो इनके लिए बात होती है कि कितने साल की छूट मिल जाएगी, ये लोग भी पात्र हो जाएं, ठीक है। आरक्षण की बात करें तो इक्कीस परसेंट अनुसूचित जाति के लिए रखा गया है, अनुसूचित जनजाति के लिए दो परसेंट, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्ताईस परसेंट और आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए जो सामान्य वर्ग के हैं इन्हें दस परसेंट रखा गया है। और याद रखिए पाँच पाँच साल की तीनों लोगों को, इन्हें तीनों कैटेगरी को एक तरह से छूट दी गई है, लेकिन सामान्य वर्ग के लोगों को इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है, ठीक है, याद रखिए।
ये भी आपको जरूरी होगा। ये भूतपूर्व सैनिकों के लिए है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए, ये भी जरूरी रहता है। चलिए आगे चलते हैं। इसमें मुझे लगता है कि कोई ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आप लोग आराम से बैठ के पढ़ते रहिए, जो आपके पास हो उसे भी। और फॉर्म जब भरिए बड़े अच्छे से ध्यान देकर भरना है आप लोगों को, ठीक है। और ये आपका पहले भी बता चुका हूँ। और एक बात हमेशा याद रखिए, जब भी आप लोग एक तरह से इस तरह की कोई मुहिम चलती है तो सभी साथ होकर एक हुआ कर जो भी हुआ करे शामिल हुआ करिएगा, ठीक है। फिर चाहे आप उस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि आप पर भी कभी बीतेगी तो वो भी आपका साथ देते रहेंगे, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना होगा। देखिए ये सिलेबस है, इसका पाठ्यक्रम है, तो इसे भी आप लोग डाउनलोड करके आराम से देखते रहना, ठीक है। उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान को भी मैंने कवर करवा दिया गया था, तो इसमें आप लोगों को परेशान नहीं होना है। आप लोग एक बार प्लेलिस्ट सूची में जाकर ज़रूर देख लीजिए, अगर कुछ कमी हो सामान्य ज्ञान की से या कोई इस तरह का तो बताइए, उसे भी कवर करवा देंगे, ठीक है। और मुझे लगता है कि एक मैंने क्लास ली हुई थी आपकी कि परीक्षा की तैयारी कैसे करें, उसे भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप लोगों को कोचिंग ही ज़रूरी रहेगा। कोचिंग से क्या रहता है कि एक व्यवस्थित पूरा सब सामग्री, जो भी पढ़ाई की सामग्री होती है मिल जाती है, लेकिन आप अपने आप से भी कर सकते हैं स्मार्ट गिरी दिखाकर, ठीक है। तो आप लोग देखते रहिए, अपना करते रहिए। चलिए, कम से कम आप लोगों को मन में उम्मीद तो जागी है, नोटिफिकेशन आके फॉर्म भर जाएगा और जाग जाएगी। मेहनत करते रहिए, लगे रहिए, ठीक है।